असलामलेकुम स्टुरेंट्स लास लेक्टर में आप लोगों ने पर्मोडेशन के बारे में डिटेल में सीख लिया होगा क्या रूल्स होते हैं इसके क्या कॉंसेप्ट है क्या फॉर्मले हैं इंशालला इस क्लास में 6.2 हमने वो कुशन सौल्फ कर लिए दें जो इसकी बाते जो हैं वह मैं साथ इसके लगा दूँगा उस पर आप देख लेना वहां पर सौल्फ कर रहा है इसी किसम के कुशन से अगर आप शुरू के दो पार्ट देखो एक ही किसम के कुशन से वह भी वीडियो में लगे होंगे आप देख लिना कि किस टेखनीक से हमें आप लोगो पूछ लेना शुरू में आपके पास ना जस्ट कुछ पर्मोटेशन है जो कि कुछ आप के बगए निकाल सकते हो लेकिन कुछ निकालना मुश्किल है लेकिन फॉर में डिसकस कर लेते हैं पार्ट 1,2,3,1 किसम के मैं पार्ट नंबर 2 बदाता हूं आप लोगों को कुछ नंबर 1 का पार्ट 2 लिखा है कि कल्कुरेट करो 20P5 आप ये कल्कुरेटर के बजाए क्लकुरेट करना तुड़ा मुश्किल है क्योंकर नंबर बढ़े हो जाएंगे लेकिन फिर भी मैं फॉ इस ने और पर 20Faktorial नीचे हो जाएगा n-r यहां पर 5 है फिर हो जाएका 20Faktorial divided by 15Faktorial अब थोड़ा मसी है कर सकते हैं यहां पर आप इसको लख सकते हो यहां पर जो बड़ा टोर्ट है अब आपको बसाइते हैं इसको प्रेंट करना तो 2025 इसक्ते 19 18 17 16 और आप देखो कि 15 और यहां पर रूप जाओ तो फेक्टोरियल लगा दो नीचे 15 फेक्टोरिया तो आपके पास सिंपल प्रोड़क्ट क्या दाएगा 20 इंटो 19 इंटो 18 इंटो 17 इंटो 16 यह भी क्या निकालना मुश्किल है लेकिन अब कभी ऐसी इनुवर्स्टीज होती है यह पेपर में अगर पेपर में अब आपके लिए सवाल आते हैं तो उसमें वेर्टी इजी देंगा आपको फॉर् हो जाएगा इसी तरह पार्ट 456 यह एक किसम के सवाल देखते हैं मैं क्या लिखाव है 56 में वेर्यूस बढ़ी है और कुछ भी नहीं है मैं आपनों को पार्ट फोर ही कर वालता हूं बसक्राइब के नोटेशन क्या है लिखाव है 532 अच्छा यह ना कंबिनेशन की इस तरह नोटेशन होती है कर सांद बन सकता है इसे तो यह कि फैटर्ट विए सकता है लेकिन इतना इंक्फ्यूज नहीं करेंगे तो आपको बता देंगे लाइक कन्फूजन इतरी नहीं होती हो इसमें फिर आपको पांच अब्जेक्ट हैं उससे तीन अलाइक हैं यह रूल नमबर टू था ना उससे रिलेटेड हैं तो रूल नमबर टू मैंने क्या बदाए था हमें पूर टूरीट अपसमें के लिए करो तोग कैसे सकते हूं और और साम्पोलिट ने यह लू इसे वक्षैपल सब्सक्राइब होता है तो यह दो और इसे वरी इसे त्रीड़ हो गया वर इंटू नहीं होता है और दोबबान से लो गया तो बचा के आपके पास 5 into 2, 5 into 2 क्या होता है, 10, तो इस पुरी चीज का अंसर हो गया, 10 के बढ़ा है, इसी तरह पार्ट 4, 5, 6 है, 5 जो है वाप रोटाय कर ले है, Q2 पे आजो, Q2 एक easy सवाल है, इतना मुश्किल नहीं है, Q2 में आपको निकालना क्या है, Q2 में आपको N निकालना है, हर situation के अंतर, तो पहली में आपको एक्जेम्पल दीगी है, sorry, condition दीगी है कि N P2 जो है, वो 20 के बढ़ाबर है, तो पता हो ऐसा N कौन सा पुट करेंगे, कि पूरी चीज किसके बढ़ाबर हो जाए, 20 के बढ़ाबर हो जाए, आपको निकालना है, तो कोई issue नहीं है, solution start करते हैं इसका, solution में सबसे पहले अच्छा तरीका है है, क्या आपको पाता है, N P2 का फॉर्मला क्या होता है, N factorial divided by N minus R factorial, यह फॉर्मला होता है, अब आप ज़रा solve करो इसको, एक साथ ही solve करते हैं इसको, left and side, right and side को, N P2 का फॉर्मला लगाओ यह हो जाएगा, N factorial divided by N minus 2 factorial, और 20 ज़रा है, वो तो अपनी ज़रा होता है, अगेर वोई concept है, जो बड़ा फेक्टोरल होता है, denominator में हो, denominator में आप इसको solve करते हैं, N बढ़ा है, आप इसको solve करो, N को आप क्य N minus 2 पे रुपना चाहिए, तो आप factorial लगा दो, मीचे वालेडी महुझा है N minus 2 factorial, तो N minus 2 से N minus 2 cancel, यह हो जाएगा, N multiply N minus 1 equal to 20, solve करो, N square minus N equal to 20, 20 गुदर गया हो, तो वो negative हो जाएगा, इसके आगे बच्चो solve करना, आपनों का काम है, N की दो values आपने निकाल ली है, simple, आप इस यहाँ पे आप consider कौन से करोगे, positive वाली करोगे, मैं देख देता हूं, कि यहाँ क्यूंकि यहाँ सी बात है, N जो है, positive भी होगा, negative नहीं हो सकता, negative object क्या होती है, N whole number, whole number भी नहीं हो सकते, natural number तो होगा, minimum, लेकिन यहाँ पे natural number नहीं हो सकता, क्यूंकि आपने दो choose क्यूं है तो minimum दो तो हो गाएं, maximum कर लो जितना करने आपने, कि 20 answer आजे, तो रदे क्यूंकि सवाल में answer कितने आ रहे होंगे, 7.2 के 2 का part 1, answer आ रहा है 5, 4, 3 part 1, 5 answer आ रहा है, इसका मतलब जब इसको solve करोगे, आपके बास दो answer आएंगे, एक 5 होगा, एक कोई और होगा, क्यूंकि और है, और इसके root sequel नहीं होंगे, तो definitely इसके 2 answer होंगे, तो इसका मतलब हो नेगेटिव वाला होगा, तो 5 वाला चूस करने होगे, वो यहाँ पर right option हो जाएगा, दूसरा वाला जो है, उसको choose नहीं करना, उसको discard कर देना, क्यूंकि वो नेगेटिव होगा, और negative end नहीं हो सकता जहां तक बात है question number 2 की, part number 3, part number 4 की, तो यह एक इसम के question है, मैं basic सा बता देता हूँ, आप नहीं कैसे करना है, इसको, part number 4 की अगरा देखो तो लिखा है 11, P, N, P का मतला प्रमोटेशन, और right hand side पे 11 multiply 10, multiply 9, यह situation given है, अच्छा एक चीज़ को जहन में रखो, कि यहाँ पर, जो, मैं जहन से देख लिगा, पत्रम क्या बताना था मुझे, खेर, देख लेते हैं अगर जहने बाता की तो, स्वाल, अच्छा हाँ, करना आपको किया है, यहाँ पर N की value निकाल लिए है, आपको समाने बुलाब है किया है, कि find the value of any each of the following case, तो दरा N की value निकाल लिए है, permutation का formula apply करो, permutation का formula क्या होता है, NPR का, N factorial upon N minus R factorial, तो यह क्या होजाएगा, 11 factorial upon 11 minus N factorial, equal to 11 multiply 10 multiply 9, यह से जूचर जाएगी, उसके बाद आप इसको कैसे solve करोगे, अगर आप इस 11 factorial लिखना चाहो, तो आप कैसे mix रखते हो, 11 into 10 into 9 into 8 factorial, इसको आप ऐसे लिखोगे, तो 11, 10, 9 तो यहाँ से cancer हो जाएगे, यहाँ बंद जाएगा, तो इधर आपका रहेगा 8 factorial, इधर आपका रहेगा 11 minus N factorial, मनना तो sensory बनेगी न, मैं आपको यह तो नहीं हो सकता कि 3 factorial बराबर है 2 factorial के, इसके तो sensory बनेगी, अगर दरम्यान में equal है तो दोनों factorial के पीछे जो नमबर लिखा हो, वो भी equal होगा, मनना उसकी sensory बन रहेगी, तो इसी तरीके जगर आप इन दोनों को देखो, तो यह implied है, कि 8 बराबर होगा 11 minus N के, जो factorial के पीछे नमबर लिखे हो है, वो आपस में बराबर होगे, तो ज़रा यहां से आप solve करो, N की value अधर लेओ, तो यह N की value यहां से 3 आजाएगी, तो सवाल में आपको N निकालना था 3, अब यह verify भी आप कर सकते हो, आप 11 P 3 निकालोगे, तो आपक इसको solve करोगे, जहां तक बात बचो part number 5, part number 6 किये तो यह ratio वाले सवाल है, यह इनका एक बहुत असान method होता है, अगर आप guides में देखो, तो काभी मुश्किल method होता है, तो यह सवाल तो नहीं है, लेकिन इसी से फुड़ा मुश्किल सवाल ही है, वो मैंने solve कर वाल है, तो आ 2N प्लस 1P, N माइनस 1, अगर आप इसका ratio निकालो, 2N माइनस 1P N से, तो ratio आएका 3 इस तो 5, बस इस condition का सवाल करके आपको N निकालना है, अब कैसे N निकालेंगे ज़रा देख लेते हैं, solution पर आओ, permutation का formula लिख लेना, और पहले काम करते हैं, इसको हम simplify करते हैं, simplify in the sense कि आप इसको ratio की form में लिख लो, fraction की form में, तो यह हो जाएगा numerator, 2N प्लस 1P N माइनस 1, divided by 2N माइनस 1P N, यहाँ में पर इकाम करो, अब अगर आप इसको ऐसे solve करोगे ना, permutation का formula लागा तो fraction आपी काफी बड़ी सी हो जाएगी, तो इसको हमें काम करते हैं, cross multiply करवा देते हैं, ताक लिखी वी है, उसका factorial लेते हो, divided by जो उपर चीज लिखी वी है, minus नीचे वाली, 2N प्लस 1, minus N, minus 1, जो positive 1 हो जाएगा, और इसका factorial ले लोगे, मतलब यह पूरी चीज एन है, यह पूरी चीज आर है, तो नीचे आप N-R करते हो, यह वाली पूरी चीज माइनस, जो नीचे ल 1 factorial, divided by 2N-1, minus N factorial, अब simplify करते हैं, अभी फिलाल उपर ऐसी रहने दो, नीचे क्या है, 2N-N यह हो जाएगा, N, 1 plus 1 यह हो जाएगा, 2, तो यह है, N plus 2 factorial, जबके यहाँ पर क्या है, 2N-1 factorial, नीचे क्या होगा, 2N-1, जो जाएगा, N-1, अब आप इसको simplify तरो के, अब यहाँ पर उपर नीचे simplification नहीं हो सकती, क्यों, क्योंकि यहाँ पर 2N plus 1 यहाँ आगा, इसको solve भी करोगे, तो आपके बस आएगा, 2N, फिर 2N-1, 2N-2, जबके नीचे N plus 2 है, N plus 1 होगा, फिर N होगा, फिर N होगा, फिर N minus 1 होगा, बसला भी अलग चीज़े इंको cancel नहीं कर सकते, same concept य आपने सामें देखो, यह बढ़ा है, तो आप इसको धरा simplify करो, यह हो जाएगा, 2N plus 1, जब इसमें से 1- करोगे, यह हो जाएगा, 2N, फिर 1- करो, 2N-1, रोकना चाहरे हो, तो factorial लगा दो, क्योंकि यहाँ पर 2N-1 होगा, इससे तरह नीचे की चीज़ बढ़ी है, इसके comparison में तो solve करो, यह हो जाएगा, N plus 2, 1- करोगे, N plus 1 हो जाएगा, फिर 1- करोगे, N हो जाएगा, फिर 1- करो, N-1, फेक्टोरियल लुक जाओ कि यहाँ पर आ लिए, इनको मेर्जरेस दिख देते हैं, तो N-1 से N-1 फेक्टोरियल कैंसल, 2N-1 से 2N-1 फेक्टोरियल कैंसल, अब देखो कर कुछ और कैंसल हो रहा हो, तो इस वाले N से यह वाला N कैंसल हो रहा है, तो जो बागी चीज़ें को हम लेख लेख लेके, लेफटन साइट पर क्या मौझूद है, इस 2 को 5 से मल्टिप्ल 1 है, जब यह नीचे क्या माझूद है, N-2, N-1 और राइट हिट साइड पर सब कैंसल होगा था, बस 3 बच जाएगा, अब आप इस पूरी चीज़ को हमाँ जाएगे 3 से मल्टिप्लाइ करवाद हो, इधर 10 को मल्टिप्लाइ करवाँ, यह जगा 20N प्लस 10, जबके 3 10 प्लस 6, इन दोनों को जब लियाओ, 20 तर आके नेगिटिव हो जाएगा, यह जाएगा, माइनस 11 है, 10 तर आके नेगिटिव हो जाएगा, यह जाएगा, माइनस 4, यह आपके पास एक बोली भाली कॉर्ट इक्वेशन आगी है, इसमें मिल्टर ब्रेक कर लेना, 3 माइनस 4, यह माइनस 12 है, माइनस 12 के एक ही फेक्टर बराना, मतलब दो फेक्टर होंगे, माइनस 12 मुल्टिप्लाइ 1, प्रोड़क्ट माइनस 12 होगा, और जब एड करोगे, माइनस 12 और बन को तो माइनस 12 होगा, तो जब आप इसको solve करोगे, अगेन आपके पास 2 values आएगी, देख ल तो एक answer आप करोगे discard, क्योंकि वो negative होगा, यह 3N square, माइनस 12N, प्लस N, माइनस 4, तो होई एक answer आ रहा है, 4, एक answer आ रहा है, N equal to minus 1 upon 3 होगा, प्लस अगर negative ना भी होता, fraction में है, N की value fraction में तो नहीं हो सकती, कोई आपके पास natural value होगी, 1, 2, 3 को जैसी चल रही होगी है, तो 4 मारा answer जो हो ठीक हो जाएगा, दूसरा जो answer है, minus 1 upon 3, उसको आप discard कर दोगे, यहाँ पर, यह situation है, उसके बाद आजो question number 9 के उपर, 9B question number 1, 2 जैसा है, permutation के सवाद, तो उसी को हम ज़रा complete कर लेते है, 9 के दो पार्ट है, part number 2 तो बड़ा सान है, आप लोग कर सकते हो, part number 1 क के अगर हम बात करें, तो आपको बोलाएं के प्रूफ करो, कि यह जो पूरी राइट इंसाइड है, N-1 PR, प्लस R, multiply N-1 PR-1, यह पूरी चीज़ का सम बराबर है, NPR, कि यह आपको सवाल में प्रूफ करना है, अब राइट इंसाइड को तो प्रूफ कर सकते हैं, तो आप र करोगे, प्रूदेशन का फॉर्मला प्लाएं करतो, यह क्या होगा, N-1 निचे नंबर लिखाबा होता है, तो उपर लिखाबात है, N-1, minus जो नीचे number है इसको minus से multiply करवाऊ यह minus r हो जाएगा इसको करवाऊ यह plus 1 हो जाएगा यह से decision हो जाएगी अब आपने इसको मज़ी simplify करना है जतना हो रहा है यह उताएगा n minus 1 factorial यह उताएगा n minus 1 minus r factorial अच्छा minus 1 plus 1 cancel हो जाएगा तो यह उड़ाएकर सिंपल N-R अब देखो N-R बढ़ा है N-1-R बढ़ा है तो आगर मैं इसको तोब देच करूं यह इसको मैं माइनस आगो पहले लिख देता हूं इस तरीके से तरीके से तो यह मैं बताना कहाता हूं जब आप पेक्टोर को एक्सपेंड कर सकते हूं मैं बतायाता है जैसे N-R एक इसको एक्सपेंड करने चाहों तो आप माइनस वन करते जाते हो जैसे 3 बराबर होगा थ्री मृटिप्लाइट टू फैक्टोरियल अगर आप मीचे रोखना चाहरे हो इसी तरह N-1 कम करो N-1 मैं यहां पर रुखना चाहरो तो फैक्टोरियल जैस सकते हो हां उस तरह सॉल्फ कर लो N-1 फैक्टोरियल दोनों फ्रेक्शन में कॉमन है इसी तरह N-R-1 फैक्टोरियल कॉमन है पीछे क्या बचेगा यहां से न बच गया यहां से आर बच गया और नीचे बचेगा N-R यह सिच्विशन आपके पास बचेगी है मजी हो देंगे N-R हो जाएगा तो N-1 फैक्टोरियल से इसी तरह N-R को मुल्टिप्लाय करवा दो N-1 फैक्टोरियल से एक्जैट वही कॉंसेट है जो आपने यहां पर पढ़ है अब आपको राइट इंसाइड गिवन है आप इसको लेट्ट में कर दो कैसे एक बड़ा नंबर इसी तरह N-1 इसी तरह N-1 इसका मतलब यह उपर निम्रेटर आपके क्या हो जाएगा यह जाएगा और डिनॉमिनेटर क्या हो जाएगा N-1 फैक्टोरियल जो के बरावर है लेटर साइड के क्योंकि N-P-R का एक्जाएगी फार्मला होता है सवाल आपका लिग देना इक्वल टू लेटरंड साइड तो राइट इसके प्रोब हो जाएगा उसके पास बच्छों हमारे पास बंटू थी फोर हमारे हो गये इसी तरह कुछ नंबर सभी नमारा हो गया ह लेट नाइन कुछ नो आपने रेंज करना उता है लिखी होती है यह पुरानी बुक में भी वहां पे काफिक टाफू अगर ते तो दैट पहले मैं आप लों को बुक के समझा दूगा उसके बाद में एडिट गरके वह बहुता दूगा कि जिसको इंटरस है क्योंकि सवाल क लोग मजीद आप लोग चीज़ें सीख जाओगे पहला देख लेते हैं बुक के कैसे करने हैं को बहुत बेसिक सा कोशन है मैंचन क्या किया है आपको कि हाओ मैनी डिफरेंट अरेंजमेंट कर सकते हैं यूजिंग वाल दा लेटर्स सब लेटर्स को स्तमाल करके अजब यहा निकालने न वह उनकी सेंस बने या न बने आफने निकाल ली है कि daha M बंदब एक बाद में लेए और और पहले लिया ना बने बस आपने आपने अरेंज्व करने हैं अरेंजमेंट चीजें लिखें ही आ आपने रेंज़ करना लेंग सावाल है एक दो तीच्छर्टर्स यहां पर आप वो जो सकते हो यहां पर यहां पर यहां पर डारी पॉंटिशन का फॉर्मृटिशन नहीं होती यह तो काँटिग मुंसिपल के अंदर होता है पॉंटिशन नौन रिपटिशन तो है जो गिवन तो पहली पर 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 चाल तीन दो एक तो यह का अंसर होगा या एक और तरीका है कि आप और आपने उन सब को अरेंज करना है जितने उप्जेक्ट में उत्रू को एरेंज करना है तो आप यह वाला सौलूशन कर दो दोनों ठीक है वैसे आया ने पेपर में बहुत छोटा सवाल है विकर अलाव दोना है आपको 6P6 को होगा 6 cheering divided by 6 minus 6 factorial जो यहों के बनापर होता है जिरो फैक्टोरियल के जिरो holiday सबको पता है immigrants के बनापर होता है अधर यहां से भी 1 तारीका उस्तार आपकी सवाल कर सकते हो यह सबादों गजक्टांगा वाड़ करने सब्सेंगी करें तल्ला जिससे वार्म में इ 건 सब्सक्राइब करें तो जैसे यहां पर सैंस बन रही है उसमें से किसी की सैंस बन रही हो एक ही वर्ड है जिसकी सैंस बन रही है उसमें से कोई पार उठालो कॉंसेट सेम ही है कि अगर आप देखो कुछ वर्ड ऐसे हैं जिसमें रिपीट हो रहें और और कुछ बढ़ाना वह चाहल रखोना चाहिए तो फिर आप टॉटल अगर साह लेटर चार का बनाने तो 74 लगाऊ गया ऐसा यहां पर गिवन नहीं है जितने लेटर उतेश्के आप आपको वर्ड बनाना है तो यहां पर दो केटिकरी में डिवाइड होंगे या तो वह वर्ड जिसमें कोई लेटर रिपीट नहीं हो रहा है तो सिंपल यह वाला फॉर्म लाप लगा दोगे जितने लेटर सॉल्फ कर लो से और कुछ ऐसे हैं वह आपको कर ले ना क्योंकि इसी कि आएगा में मैं कि कर दो फो टार गट्र यह नंबर और वर्ड वर्ड या टोल्ड ला नंबर वर्ण जो आपकी मार्जी है जैसे आएकि कि मैं क्यों अपने पड़ा था पॉर्मोरेशन का आइस रूंबर टू मैंना बताए था कि जब आप ने जिन चीजों को अरेंज करना है उसमें कुछ अलाइक है कुछ सेम एक तरह के सब डिफरेंट तो पर तो यह वाला पॉटिशन का फॉर्मला आपने पड़ा था वह कॉंसर्प मैंने वहां पर दिया वाता था फॉर्मली को देख लेते हैं क्या मैंतिट था कि बाइटर्स हैं सॉरी सब्सक्र लिखो और कर दो जो रिपीट हो रहे हैं जीसा मस्केर हो रहे हैं जैसे हैं बार यहां पर दो देवाइट नियुक्त और आप से डिवाइट कर दो एक नफाए ऑघ्य और एक बिसी भी एसबी ञबार तो यह वो तीन अगरा मजीद अधर करना चाहरें इस तरह मिश्क्ति लेकिन बाकी तो आप इसको पूरा करना है केलगोडर में तो जिन सवालों में सब्सक्राइब करों के सारे पार्ट आप से सब्सक्राइब करें रही बात आगरी इसमें क्या है इसकी कितनी अभी सिंपल सवाल है कोई उन्हों घुमाया नहीं आपको अगें कॉंसेट वह यह बनाना नंबर आफ लेटर कितने थीन तीन नौ लेटर थे टोटल नंबर आफ पॉसिपलिटीज कितनी बनेंगी नौ फैक्टोरियल दिवाईड़ वाईड़ यह जो है वो दोफ़ा रहे एस जो है वो दोफ़ार ह कि और मैं खाबे कोई रिपीट नि होगा है है एस दोफ़ा है यूज दोफ़ा है और को रिपीट नि होगा तो बस इसको करिक्टर में सॉल्फ करना कॉशनमेंट 12 की जो पहली बात है वो सौल्फ हो नहीं है उसके बार क्या रिखाव है हाउ मैं इन्हीं विल हैब दा टू एस टुगेदर वो कहरें कि यह तो यह है ना अगर आप इसको सॉल्फ कर लोगिंगे ज़रत पड़े कि अभी मैं समझ यह सवाल है कि हां कि ऐसे जो आपने निकाली है ना जरह इसको सॉल्फ करते है नाइन फैक्टोरियल का बटन ही भूल गयों मैं यह नहीं नाइन फैक्टो को आपने डिवाइट करना है तो इंटो टू मतलब फोर से तो आंसर आपको मिल रहा है नाइन जीरो सेवन पूजी रहा है नवे हजार साथव बीस वर्ड्स बन सकते हैं इन लैटर से ठीक है यह आपने लिए अब हो बोलें कि बताओ इन में से ऐसे कितने वर्ड्स हैं जिन आप इनका गुरूप बना दो आप इसको एक लैटर समझो ठीक है दो एक साथ आ रहे हैं समझो के दो एस नी एक लैडर है बस क्योंकि हर दफा साथ जाएगा न इसका मतलब बन गया है फॉर एंपिल ए एंटी आई एस एस एल ए फॉर एक यह वर्ड है इसका नौ लैडर है इसमें एस दो एक साथ आ रहे हैं इसमें कर लो यह दो एस जो है यह कहीं भी आपर जाएंगे तो यह एक साथ ही जाएंगे अगर आप 2S को हटा दो तो पीछे साथ बचेंगे और 2S को आपने एक कंसिडर किया तो टोडल आठ लेटर आपके बढ़ेंगे तो अब लिख सकते हो नंबर आफ लेटर आप कितने होंगे पहले एक्स्पिनेशन दे दें आउप पर किया मैं एसका गुरूप बना रहा हुँ उनको वन लेटर कंसिडर कर रहा हुँ ठीक है तो अब आपके बाट टोडल लेटर किसने होंगे आठ इसमें से रिपीट कौन से हो रही है अगर आप सब्सक्राइब को हो रहा है एस को छोड़के अगर आपने कोई दोदफ आ रहे तो आप टूपेक्टर से डिवाइट करो तो यह वह आपने टोटल नंबर निका लिए आपस में इनके अर्रेंजमेंट क्या होगी लेकिन पहले भी मैंने आपनों को बताया था कि जिनका आप को आप बेशा करेंज कर लो को फर्ख नहीं पड़ेगा मैं इसको पीछे में इसको बाद मिलें पर फर्ख नहीं पड़ेगा अगर यह गुरुप होता है जिसमें दोनों अलग होते आपको सवाल भी बोला जाता कि आपने ए और एल का ग्रुप बनाना है तो आप तेरे सोच होते नो मल्टिप्लाइ करना बड़ता है तो आप दर इसको सॉल्फ कर लो एट वेक्टोरियन डिवाइड़ वाए टू तो आंसर आपको मिल रहा है तो यह वह टोटल नवे हजार साथ सो बीज में से यह वह वर्ट हैं जिसमें दो एस जो हैं वह एक साथ आने हैं अब अग हमें किया है कि दोनों सेप्रेट ओएओं सेप्रेट करने का मतलब कि दो एसी इकसाद ना है जिसे यहां पर दिखो दो एकसाद आरहे हैं आप झनको अलग करना एंब मतलब को गुरूप का अलग अलग आपने कर दिने हैं तो वैसे इसको आप आलूम करना मुश्किल होता है लेकिन हम एक सिंपल टेक्निक यूज करते हैं हम क्याते हैं नवे हजार साथ सो बीस टोटल वर्ड्स हैं जिसमें से बीस हजार एक सो साथ में एस एक साथ आ रहे हैं तो उसका मतलब क्या है इन बीस हजार एक सो साथ के इलावा जो वर्ड्स हैं उसमें एक साथ तो जो आपके पास अमांट बनेगी इसका मतलब वो नंबर वो टोल नंबर वर्ट इसमें नहीं तो बच्छो लेटर्स का जो टॉपिक है वह हमारा तो आप लोग ट्रैफिक में जाते हो तो आप अभी भी अगर आप रेलवे के अंदर जाओ तो रेलवे में खास उन्हें जगें बनाई वी होती हैं वहाँ पर फ्लैग यूज कर रहे होते हैं कि अगर रेलवे का ठीक है तो वहाँ पर उनने ग्रीन का लग किया हुआ है और अ होती है सिगनल जो होते हैं उनको लाइट को कम रिप्लेस कर दो फ्लैट से कि आपके पास तीन फ्लैट लगे तो एक्जेक्ट सिगनल बनाने का मतलब ना रेड उपर ब्लू नीचे रेड तो नहीं होता है रेड और ग्रीन येलो होते हैं तो आपने कमिनिशन बनाने कितने आप उससे सिगनल बना सकते हर सिगनल का मतलब अलग होगा और नॉमली हम तो अलग चीज़ ले रहे होते हैं कि रेड चले तो आपने जाना है मैं आप बताना जा रहा हूं आपको कि अगर मतलब डिफरेंट हो फॉर एंपल कहीं पे रेड येलो ग्रीन हो ये किसी और चीज लोग ये लग चीज़ को रिप्रेजेंट करेंगा इस टाइप कि आपको अरेंजमेंट बदानी है पूरी ये वह सवाल है कि आपके पाद टोडल तीन चीज़ें आपने इंपने उसमें से यूज करने हैं तो सिंपल सी बात है आठ अब्जेक्ट है जिसमें से आपने पिक क करनी है पांच करनी है तो सिंपल यहां पर फॉर्मला होगा एट पी फाइफ ऑब्जेक्स डिफरेंट है तो यह वाला कॉंसेट लगे का नहीं वैसे भी आपने से आट ही चूसकर नहीं पढ़ती है आपको पांच नहीं कर सकते कि मैंने आप लोग को थीरी में बताया था कि यह जो फॉर्मला है यह उसी वक्त वैलिट है जब आप पूरी अब्जेक्ट करोगे अगर आप गिवें आपजेक्स पिक करोगे तो यह फॉर्मला वैलेट नहीं है वाँ पे वसला हो जाएगा तो यह मेंक सेंस कर रहा है कि आट चीज़ें उसमें से पांच उसकर लिए त लिए पे नोपको तो यह आपको आप अपसमें रिपीट हो रहे हैं अच्छा यह इसको वरिध रिट रिटेशन वाला कॉंसाप भी समज़ना मैं पहले बताए था विद्र इपिटिशन का मतलब यह है कि तुछ वह इंट इन्फायाइट दफाव यूज कर सकते हो जब कि यहां पर जो कॉंसेट है न वह यह कि तुछ आप तीन दफाव यूज कर सकते हो इसको सबसे पहला को नहीं वह रूल है जिसमें आपने पढ़ा था कि कुछ ऑब्जक् तोटल आफ डिजट से आठ डिजट का नंबर बनाओ अब वही स्टैप्स होंगे जैसे आपको पहले मगते हो फोटल नंबर ऑफ टोटल एड डिजट डमर लिख देना क्या होंगे अगें वही जो कॉंसेट मैं आप नोंको बताया था और यहां पर यहां पर आकर कांटिंबिंसिपल से अग्षिन होगी हो सकता यह पिराइब किया है तो पैक्ट बढ़ाता टॉब्यों से अ तो आप अच्छा वर्ट एक कॉंबिनेशन यहां पर एक अलग चीज को रिप्रेजंट करते हैं तो टोटल नंबर ऑफ यहां पर क्या होंगी एट फैक्टॉरियल डिवाइड वाइड वाइड थी फैक्टॉरियल 6 होता है 6 इंटू 6 36 तो आप यहां पर आंसर मिलेगा 1120 यह टोटल नंबर ऑफ 8 डिजेट्स यह 8 डिजेट नंबर है टोटल 1128 डिजेट नंबर बनेंगे गिवन डिजेट से अब सवाल यह है कि मतब अगला पॉइंट वह आपसे क्या बूलना चाह रहे हैं वो बोलने हैं कि हाव मैनी विल हैव दार सॉरी हाव मैनी अमंग दीज और घ्रेट दें 60 ताउजन वो कहने के एट डिजेट के नंबर तो आप पता चल गया आप नहीं बता दिया कि एट डिजेट के गैरा सुबीस नंबर बनेंगे लेकिन अब वापसे सवाल कर रहें कि एम गैरा सुबीस में से ऐसे कौन से एट डिजेट नंबर है जो 60 अब लिखावा है यह बहुत है जो हमारा इंडियन सिस्टम है उसमें लैक रोड होता है यह मिलियन की पॉर्म में लिखावा है पर लिखावा कि एक ग्रेटर दें रेटर दें यह कॉंसेट लिखावा है अब देको इसको स्वाल करने से बहरे आपको यह बात पताने चाहिए कि यह जो आपने सवाल अपर पर पर प्रमूटेशन से किया है यह ज़रूरी नहीं कि परमूटेशन से ही हो गई यह काउंटिंग मिंसिपल का लगाएं लगे मैंने यह बात ह इसका हरके से मतलब नहीं कि यहां भी यह बहुत नहीं हो सकता जो उपर है जिसको फादर कहते हैं वह काउंटिंग मिंसिपल यह उसकी उलादें है परमूटेशन कम ने इस बात को जैन में रखो नॉमली टीचर्ट पर रख रहे होते हैं कि अब परमूटेशन असल चीज है च्छोटी सी अप्लिचिन है असल चीज ही काउंटिंग में से बहले है उसकी वाज़ा है कि हेसे पर नहीं कर सकते हैं तो आपको छे पांच चार तीन दो एक उसके बाद आपको पता है यह जो पर्मोडिशन का आपने प्रिंसिबल बनाया था यह वहां पर एक चीज तो मैंने सिखाई थी कि या यह जो एट फैक्टोरियल है यह टोटल अरेंजमेंट है लेकिन इसमें से ऐसी कितनी अरेंजमेंट होगी जो एक्स्ट्रा आपके पास का अगर आप देखो यह एट डिजट का नंबर है ठीक है अगर आप यह वाला करोगे ना सिंपल इसका एट फैक्टोरियल है इसके अंदर जो आएंगे ना उनमें इस वाले डिजिट को और इस वाले को अलग समझा जाएगा जबकि आप का होगे सर यह तो सेम ही है जबकि आपस में इसको अलग और क्योंग क्यों कि इस तो एक आप क्या करते हो और यह चीज जो आपने करने के लिए आप डिवाइड करोगे यह एट इसको डिवाइड हो रहे हैं तो यह जो पर्मोटिशन आई है कि असल में फॉर्मॉला कहां से डिराइज किया था काउंटिंग में से बल से यहां भी आपने लगाना है अब आपको भूला है इसको क्या पढ़ेंगे यूने टैन हंडेड थाउजन टैन थाउजन लैग टैन लैक करोड हम अगर करोड की ले पर उसके बाद टैन मिलियन आप बोल दोगे तो यह क्या बनेगा यहां पर बनने सिक्स्टी मिलियन अगर आप इंगलिस सिट्टन की बात करो तो खैर इसमें तना पढ़ने की जुरूत नहीं एट जिट का नंबर आप ज़रा देखते हैं ऐसे नंबर आप बताओ कि जो ग् पर आप इसका मतब सिक्सी होगा तो पहली प्लेस पे प्लेंट करने का एक ही ऑप्शन है और क्या है शेक्स हैं आप दूसरी प्लेस पे आप कुछ भी पूट कर सकते हो क्योंकि यहां पे 0-0 अगर मैं इस तरह करता हो नो 0-0 पाइंद पर जीरो मौजूद नहीं है लेकिन आपको यह भी नमबर 60,000 से ग्रेटर है सौरी 60 मिलियन से ग्रेटर है अगर आप इसमें अबसर्फ करो 60 मिलियन से ग्रेटर नमबर है तो कहने का मतब सेकंड प्लेस पे आप कोई भी डिजिट पूट कर सकते हो जीरो या समतिं कुछ भी आप कर सकते हो लेकिन आपकी पास 0 रूट करो लेकिन जो आपस में अलाइक है उसको नौट करने के लिए घर है यह नौट रिपिटिशन वाला केस तो जहन में रखना आपने 6 क्यूंकि पहली प्रेज़ पुट कर दो तो 6 आपके पास सब्सक्राइब नहीं है बाकि इन 7 में से आप उस भी पूट कर सकते हो फ फिर छे फिर पांच फिर चार फिर तीन फिर दो फिर एक तो यह बन जाएगा सैविन फैक्टॉरियल ठीक है इसको अगर चाहो तो यहीं प्यापको इस पूरी चीज को आपको डिवायट करना पड़ेगा आपको डिवायट करें वही चीज कि नहीं लगा आपको अब एक हैं तो आपस में डिफरेंट नहीं सेम है तो टू तीन दफा हो रहा है त्री फैक्टोरियल इसी तरीके से थ्री भी आ रहे हैं तो थ्री इंटो टू इंटो इंटो बना लाइक उसी लेंगे लिग रहा हूं इसको आप सिंप्लिफाय करके सकते हो तो अब आपने इसको कल्कुटर में सॉल्फ करना है मेरे पास औरड़ी फॉर्मिट बना गए मैं एट की जगा सेवन कर देता हूं आंसर आ रहा है वन फॉर्टी तो इसका मतलब यह जो टोटल आपके पास गैरा सो बीस एट डिजिट के नंबर थे जो इन डिजिट से बने व सब्सक्राइब नहीं हो सकता है कि यह उसे क्रेटर होंगे ठीक है तो यह वाला कोशन भी हमने ट्राइक कर लिया तो बच्छों अब अगर आप अब आपको बताया था सिंबल एट पी फाइफ तो रूल नंबर वन हमने वहां पे देख लिया था उसके बाद रूल नमबर ट पुरानी बुक में एल्फाबेट्स के सवाल अर्रेंजमेंट के थोड़ा थे तो इसको शौक होगा वो देख लेना जिसको शौक नहीं होगा कि मजीद आप को सीख जाओगे पुरानी बुक में टफ हुआ कर देख लेना अगर किसी को शौक हो तो मेरे चैनल पर जाना मैंने ये पुरानी बुक का डिटेल में अप्लोड किया हुए चेप्टर नमर 7 वहां पी तो सारी चीज़ेंगी शौक हो आपको सीख सकते हो लेकिन मैं इंशाला वीडियो के बहुत ही बच्चों वाले पुरानी बुक में तो सर्गुलर पर्मोटेशन के बड़े मुश्कल सवाल थे बहुत बच्चों वाले सवाल है तो अब्जेक्स कितने आठ लोग है फॉर्मला है एंड माइनस वन फैक्टोरियल मतलब सेविन फैक्टोरियल जो के ब्याबर होता सब्सक्राइब तो इस तरीके से तो आप कुछ नंबर 13 कर लोगे को फॉर्टीन में क्या बुलावें हाव मैंने वेस्ट सेविन की इस बीरेंज इना सर्कुलर की रिंग मैंने बताया था टेबल के अंदर एंटी क्लॉक्वाइज दोनों डिफरेंट माने जाती है लेकिन अ और आपके बास की जाहिन होती है उसमें eh circle होते है उसके रांड आपने keys arrange की इंचित आहे होती है तो पाता है ओर French से निकल गया हो वह वह बढ़ अच्छा वर्ड एक बता है पूरानी ब्ख में होता था शैयर बड़ वह गालेंड क्या होता है वो जो जो इसको गहते है न उसको गालेंड कहते इंगलिश में गालेंड जी आर लिए एंड तो उसके अरॉंड के अगर आपने फूलूं को या औ लो भी इसी कॉंसर्ट में आएगा के सर्किल के आरंड आपने रेंज करना है तो फामला क्या होगा था आपने एंड-1 फैक्तॉरियर नपॉन यह वह उसकोद यूज करो कि जब आपको बुले जाएगा टेबल के कुछ भी आज़े उसमें आपके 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 पास कीज़े 7 है तो यह हो जाएगा 7 माइनस वन फेक्टोरियल डिवाइद बाटू सिक्स फेक्टोरियल होता है तो यह 360 हो सकती है क्योंकि प्रेक्टिस में नहीं है काफियर से पहले ने पर यह चैप्टर दुबारा में ने पढ़ाया नहीं है क्योंकि काफी मेंद लगती है तो थोड़ी मेरा कच्छा पकई है इतना मुझे याद नहीं है मेरी मेरी बड़ी वीक है तो इसलिए को यह वैल्यू में या कुल गल्ती होना तो मैंशन कर देना और मांग भी कर देना कोई वैल्यू में गल्ती हो सकती है तो यह बच्छों हो गया तो पहली डिजिट्स वाले थे हमने कर लिए तो बैट्टो जो हमारी कंप्रीट होगी है इसके बाद मैं एडिट करके लगाँगा पुराने बुक के वर्ट्स वारे सवाल अगर शौक हो तो आप देख लोना इ आइन सबसे एजी है तो पहले हो और फिर फाइफ कर आउंगा एल्फाबैट वाले सवाल एक साथ ही सारे कवलो जएगे तो सबसे पहले आप ज़रा कोशन है मैं नाइन देख लो क्या है नाइन मैं आपको जस्ट आपको एल्फाबैट वर्ट गिवें आपको पर मोटिशन निकाल नहीं है और सब को एक साथ पिक करने आप में आप में कोई भी आप वर्ड लो यार कॉंसेप्ट से में क्योंकि सब वर्ड्स में ना लैडर रिवीट हो रहे तो सबसे बढ़ा वर्ड जो उसको ले लेते हैं पार्ट नंबर डू लिखाव है पहरा लेलो ने इस तरह है की इस तरह यादरो कभी भी स्व्लालिंग पूलो हो यहां यहां बसामें तो joue क्या हूं बाकी बाट आपको खुद कर लेना क्योंकि सब वर्ड जो है ना उनमें रिपिटिशन हो रही है देखो ऐसे वर्ड जिसमें कोई लेटर रिपीट नहीं हो रहा होगा उसमें अरेजमेंट कैसे निकालोगे को मसला नहीं है जितने लेटर से उतने ही आपके पास फेक्टोरियल पर एक नाम है हादी हादी में चाल लेटर है चालोग तो हादी को कितने तरीके से इरेंज कर सकते हो फॉर्फेक्टोरियल इसी तरह को वर्ड है कोई बड़ा वर्ड फार एक्जैंपल स्टडी स्टडी में पांस लेटर है सब अलग है तो और आपको बोले जाए चाल अपन हैँ सारीकर तरीके से इंल्फाबेट्स वाप आप रशाय सकते हो Mog यहां पर इपीटिशन है रिपीटिशन हें सके ओ्पंण possiamo नाथिन शापदर क बिदूले हैं वह के आट है shows प सकते हं लेकिन यह वहाले case नहीं है इसमें A को आप तीन दफ़ह ही हा रहा है तो आप क्या करोगे आप ड़ना दो आप लिखो number of 13 का मतलब आप 13 लैटर्स हैं लेकिन उसमें सरको सेम भी है तो जो सेम मैं करते हैं पी जो है वो इतकी दफ़ह रहा है a को देखते है number of is a's कितने है एक दो तीन तीन a है अच्छा फिर को रिपीट हो रहा है number of rr क्या रहें दूसरी दफ़ा रहा है number of ours दो दफ़ा रहे है फिर एक तो आगे एक दो तीन तीन दफ़ा रहे है तो नंबर और और किस तरह निका लोगे इसके number of words कितने words आ सकते हैं और इसमें ब्लाइड है कि words की sense बने ना तो हें थ्रीन फैक्तोरियल डेवार्यद भाइग और टूटोरियल टूफेक्टोरियल टूफेक्टोर्य निकाल लो कि पिसका ऑड़ा है रहा कि और मेरा किसी और मॉड में तेंच आच्छा उपाले को 13 मेरे के लिप अवाइब इस वह यह निकाल नहीं कहां पर होगा निए कहां पर होगा बना सकते हो एट सिक्स फोर एट सिक्स फोर जीरो जीरो अगर मैं अपना देशी सिस्टम यूज करूं तो कॉमा दो डिजिट बार्स लगाते हैं तो यह कितना बनेगा यह बनेगा आठ कडोड सिक्स्टी फोर लैक इटिस सिक्स थाउजन्ट जबके अंग्रेजी सिस्टम में क्या होगा अब कुछन नम नाइब के बाखी पार्ट जोएंगों आपनों प्राइक कर लेना मैंने बताया है उसमें सब में कुछन को रिटीट हो रहे है जितने दरफा लिपीट हो रहे हैं को डिवाइट गरना और पी न्याज नाम नहीं करना है वर्ट से लिटेट है और अब यूज़ेंट आपको गिवन है वर्ट आपको गिवन है मैं अच्छा जी तो सबसे पहले इस वर्ड के बारे में समझ रहेते हैं इसका डेटा बनाते हैं टोडल कितने लेटर्स है एक नमभर और ऑफ लेटर कितने इसके अंदर ए9डैव लेटर्स है अच्छा को सिमिलर हैं ठाफा और कितने हैं दो हैं अच्छा अहीव लेटर है कितने हैं च्छानि टो हैं को टो नमबर Ś है एसके लिया है तो सब्सक्राइब किसे और इसके इसके अनुग सब्सक्राइब कितनी अर्यजमेंट कि अनुगिगे बच्छों इसकी टोटर लेडर है लेवें तो पर आएक़ेक्वेक्ट लिए गुष बगये मैंश्क्राइब रहा है है अब दूसरा क्या है कि हाव मैंनी और यह पता है लेकिन इसे के बताओ जिसमें सी से स्टार्ट हो रहा है कि तो इसको कहते हैं कि बिगिन विच एसे नमबर्स ऐसे वर्ड्स जो सी से बिगिन कर रहे हैं इसमें क्या होगा तो देखो सबसे पहले सी से स्टार्ट होना है तो सी तो फिक्स कर दिया है आप पीछे 11 बचें एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस दस बचेंगे पीछे सी आपका फिक्स होगा है ठीक है मतलब यह वाली पुजिशन जो है यह आपके फिक्स है इसको बाब यूज नहीं कर सकते हैं अब बाकि आपके पराद क्या बचे हैं कितने अरेंजमेंट बची है तो सी के बगार आप लिखो एम ए पी एच ए एम ए टी आई एस आपने एक लिखी हुए यहां पर कि एक आपने फिक्स कर दि बने एक लिखें यहां पर इसका कूछ सेसरी मदर नहीं कि अगर आप यहां पर कितने मनेंगे टोटल नमबर इस पार सी में नमबर आफ लेटर सब कितने बनेंगे क्या रिपेटिशन हो रही है कि यहां पर निजहां पर अपने बदा बस आप फरक होगा कि जब आम नकालोगे कि नमबर ऑफ अर्रेंज्मेंट्स क्या होगी अब उपर आएगा तेन फेक्टोरियल क्योंकि अब टोटल टैनल है नीचे वही होगा टू फेक्टोरियल टू फेक्टोरियल टू तो टोटल आप यहां पे लिए दूसरी केस था तू टीसरा केस्ट हाउ मैनी ओव दैन बेगें इसे जो बेगिन कर रहे हों ऑजी शचतर यहां पर लिख देना की यह वर्ण को इसका है नमबड़ यहां पर दो के लिख आपने लिख देना इस तरह नुब यहां पर लिख देते हैं आपने स्टार्ट करना तो फिक्स हो गया ती पहले जिए पर फिक्स है बागी कितने मज़े दस एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नाव दस आपने एम पुट कर दिया एज ए एम ए टी आई सी एस एक पी जो है वह आपका फिक्स हो गया अब बाकी 10 बजें लेकर आप यहा चेंजिंग यह के फॉर एजेंपल नमबर ओफ एज अभी भी दो है नमबर ओफ एम अभी भी दो है लेकर अब नमबर ओफ टी जो नहीं आ रहें पिए कि यह मतलब जिन दस लेटर्स को आपने अरेंज करना है आपस में उसमें टी रिपीट नहीं हो रहा है क्योंकि एक तो कौन कौन सा रिपीट हो रहा है मड़ी दो ड्रीटीट हर रहे है और जो हारा है तो अब यहां पर नमबर ऑफ एर्जमसेंट यहांगी सॉट को दूफ फेक्टोरिंट दू टू फेक्ट्टोरियिंग जब आप इसको सॉल्फ को आपके पास एक आंफर आदेगा बाद मीं ल देखोगे कि ऐसे जिसमें एक साथ मौच होते हैं अभी देखें यहां पर सौर्फ करते हैं आफरी पार्टे ना तो तो इस सबसे पहले तो इस वह बताओ कॉंसूनेंट्स और सुनेंट्स तो गएधर आप समझ आप समझ आप समझ लो बावल होते हैं इसके लावा सारे उसके अपस नेंगे वावल जो हैं वह बहुत हैं वह बहुत हो सकते हैं वह तातों अलग कैसे होंगे आप एंपल जो जो कॉंसूनेंट्स हैं उनको हम ग्रोप अधिया ताइए आपस में प्रीके कॉंसूनेंट्स कौन कौन से यांसे सबसे पहले एम हैं फिर मैं क्योंके एम दोदफ आ रहे ना तो मैं एक साथ आपनों को लिख वारा रहा था एक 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 वांसूनेंट नहीं ह सबसे पहले और दोदफ़ा रहे हैं फिर आई है यह कितने हैं यह होगे च्छे कम कर दी दस कर दी एक मिस होगे इसके अधा टी दोदफ़ा रहा था मैने शुरू में लिखा नहीं है तो यहां पर टी दोदफ़ा पंसीड़ा कर लो तो इस वाले जो आपके पास मैतमेटिक से इसके अंदर साथ जो हैं वो कॉंसूनेंट से जबके चार जो हैं वो बॉबल से अब उन्होंने बोलाए कि कॉंसूनेंट हमेशा एक साथ आंगे क्या पॉसिप्रिटी इस पूरी चीज़ को नहीं मैं ग्रूप एक कंसिडर गरता एए फिर कॉंसूनेंट सारे फिर एए एक वर्ड है मैथमेटिक को रेंज क्या अशा एक और फॉसिपिलेटी आप लिखो ए फिर बॉक्स लगाओ फिर ए लिखो पिर आई लिखो अब एक वर्ड यह बन रहा होगा इसमें भी कॉंसूनेंट सब एक साथ होंगे वावल दो बाते अब दाफ करोगे कि अगर आप इस डब्बे को एक लेटर कंसीडर कर लो तो आपको असानी हो जाएगी मतलब यहां पर क्या रहे हो यह चार लेटर से और एक डब्बा इनको आपस में रहे हो ना कि पहले दर्मियान में आ गया पिर यह दूसरी प्लेस पे है फिर प्लस बाकी बचें जितने हैं प्लस वन करो आप उस चीजों को अपरेंज करो और इसका दूसरी हमेशा सवाल में आप हर किस टाइब के सवालों में देखोगे अब इसको ग्रूप बनता है तो ग्रूप को एक कंसीडर करके बाटियों को आप सब को अरेंज करते हो अब इसको अब इसको इसको नहीं तरह भी लिख सकता हूं अब आप आपने तो कुछ एनिंग की नहीं है किये जैने क्या चीनिंग की होगी कॉंसरेंट की उतारेंज कर सकते हैं और दर्म्यार में कॉंसरेंट्स ही आएंगा पूर वर्ड बन रहा है जिसमें कॉंसरेंट्स दर्म्यान में इसी को इस तरह कर दो यह सब्सक्राइब निया वर्ड बन गया हालाकि अपनी जवाप में मौशूद है लेकिन जो डबा ता उसमें आपने कॉंसरेंट्स को आपस में रेंज करती है इसी तरीके से एक और बना नाया जिए चार इसको अप एक उसलर करोंगे फॉर प्लस फाइफ इन फाइफ को अरेंज करने के तरीके मैं अब जब जबाए नमबर ऑफ और अरेंजमेंट्स तरह निकालोगे चाहो तो लिखना उपन लिख सकते हैं कि आप इसको एक यह चार हो गए और यह जो है यह पूरा आपने एक तरीके होते हैं लेकिन वह उनके होते हैं जो आपस में डिफ्रेंट हो यहां पे डिफ्रेंट नहीं है यह दो दफार हैं इस में बीट हो सकते हैं इसमें डोधा एफ यह दो और कि अर्फ़ करोगे हैं तो वैसे चीज़व को अर्छ करने कें लेकां जब कोई चीज सेम हो तो आप उतने फैक्टोर ते डिवाइट कर देते हूं तो यह जो तो पहली चीज़ होई दोसी चीज नहीं को बुबे को आ पस्पर रिखेंगे लेकिन लेकिन अगें सब्सक्राइब यहां पर पूछ इसे भी है ठीक है कौन पाइब दोगा रहा है तो टूफेक्टोरियल अच्छा टीजो फार रहा है यह इसका राइट वह अब इसको सॉल्फ करोगे जो आंसर आएगा और रिक्वाइड आपका अंसर ठीक है तो मैं तरा इंको सॉल्फ फिल लेता हूं फिर जो आंसर हो है आप लोगों को नोट भी कर सकते हो कुशन नमर फाइब जैसके सारे पार्ट मैंने कंप्रीट कर वाद नहीं है उसके पार कुशन नमर सिक्स है आखनी को सब्सक्राइब करना थोड़ा एजी है डिफरेंट केसे जो लिखे मैंना तो यहां पर सॉल्फ करना काफी एजी हो दाएगा खैर सबसे पहले पार लिखाव है हाओ मेनी डिफरेंट वर्ट कैन फॉर्म फॉर्म फॉम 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 आपको बोलें के बताओ इसमें से कि बना सकते जिनके मतलब हो या ना हो वो मेंटर नहीं करता तो क्या लिखो नमबर ओफ लेटर्स यहां पर है कितने सबसे पहली बार तीन तीन आठ लेटर्स है यहां पर कोई रिपिटिशन नहीं है तो पार्ट वर्ट आपको निकालने हैं कितने वर्ट बनेंगे सिंपल इस जगा चालिस हजार तीन सो लीज तो चालिस हजार तीन सो लीज राइट ऑप्शन है यहां पर पहला पार्ट आपको कम्प्रीट हो गया दूसरे पार्ट में लिका वहावन आफ दीज वर्ट वाविल्स अकर टुगेवर ऐसे बताओ जिसमें वाविल्स आ रहे हैं एक सा आप अब सबस्क्राइब करते हैं पार्ट नर्ट अर्ट किया अबावेस हम ढूंगते तरफ वाविल्स का आप एक साहां ना तो गृप होगा वाविल्स कौन कौन से सबसे पहले घे यू रिज हम आई-ए-ए-बागी और और यहां पर और और तो लिखा हो आपने तो बाग बागी कौन कौन से बचे हैं बागी इसको बन सकते हो नंबर और वाविल्स कितने हैं नंबर और यहां पर तीन है नंबर और कौन सुरेंट से यहां पर कितने हैं लेकिन अच्छा आप इंग्लिश में भी लिख सकते हों कि हमने गॉबल जो हैं वो टाय करके गुरूप बना दिया उनको लेकिन जब आप यह डाइगरांट की बनातों तो कौन से पापक के लिए हैं तो लिखने के बाद आप नंबर और जिसमें कोई चीज़ एक साथ हैं इसमें दो काम करने होते हैं सबसे पहले आप टोटल देखते हो एक अलफाबेट एक लिखने करो तो तो तीन लेटर के लिखने के तरीके हैं 6 फैक्टोरिय बाए आप देखते हो कि जो गरुप बना है ग्रूप के अंदर जो लेटर्टें तो भी हम बार में लिख लेंगे तो यह पार्ट नमबर टू हो गया है पार्ट नमबर त्री में लिखा गए हाव मैंनी ऑफ दीज विल बिगन विद दी देखो यह तो टोडल पॉसिबिलिटी सी ना इतने वर्स बन सकते हैं इसमें से कुछ ऐसे हों के जो बिगन हो रहे हों दी से तो बिगन विद दी कैसे निकालेंगे आपके पास कोई भी साथ प्लेसी होंगी यह यू जी एच पी यह यह इस वारे केस पे बिल्कुल आएगी क्यूंकि दी से बिकन हो रहे है ना डॉटर दी आ रहे है पहले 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 हमाने चाहिए कि पहले है और बाकि सब बाद में ना यह यह हो जाए यह सिच्वेशन में यह नहाँ पर इस बने हैं कि तो बाकियों को आपर आपके रहेंच करने हैं क्योंकि दी दो स्राट में आएगा नहीं यहां पे साथ लेटर आप लिखने जाओ लिख दो डीगों फिक्स करने के बाद यहां पर कितने लेटर बने साथ लेटर तो साथ लेटर को फिर अरेंज करने कितने तरीके होंगे कितने नमबर वर्ट जाएंगे सेविन फेक्टोरियल जो के बराबर होता है 5040 के हैं यह हो गया पार्ट नमबर 3 फिर लिखाव है हाव मेनी ओफ दीज बिगन विद डी और टी ऐसा पॉसिबल नहीं कि एक लाइटर एक वर्ट में डी स्टार्ट में आ रहा है और टी विश्टार्ट में आएगा या या वाला किस हो गें और वाला किस तो पार्ट नमबर 4 हो जाएगा बिगन विद डी और टी तो अब क्या सिट्योशन बनेगी यहां सबसे पहले दी सब्सक्राइब होगे तो मैंने आपको बता दिए यह पोजिशन फिक्स सब्सक्राइब कोई डिवाइड कोई डिविजन प्रिंसिपल लगाने के ज़रत नहीं है डाइक प्रॉडट प्रिंसिपल लाएगा सेक्स फाइफ सॉली साथ है ना तो सब्सक्राइब कोई भी साथ लेटर यहां पर आ सकते जैसे उपटर आपे हो गाए तो यह हो जाएगा सेवन फैक्टोरियल जो के बराबर होता है 5040 अब इन वर्ड में डी स्टार्ट में आ रहा होगा जो आप इसे वर्ड होंगे जिसमें टी स्टार्ट में आ रहा होगा टी को आप फिक्स कर लो पहरी जगा और टी यह दोनों खत्म होगे अब बाकी जगें साथ जगों में आप क्या करोगे कोई भी साथ में से इदर आ सकता है फिर छे फिर पांच फिर चार फिर तीन फिर दोए अगें प्रोड़क्ट प्रिंसिपल के जरी से सेवन फैक्टोरियल हो गया सेवन फैक्टोर अब देखो यह वाला केस होगा यह वाला केस होगा और आपको खुछ हवार में बता रहा है के सम रूल है लेकिन अब भी समझ सकते हैं यह जिसमें नंबर और वर्ट टोटल कितने आयंगे लिक दो चाहो तो चाहूँ जो बेगन हो रहे हैं हो दी और टी से हमने सवाल के साट पर भी खर लिखना होता तो यह तो यह तोडल आपके पास अरेंगे अच्छा उसके बाद लिखा है लेकिन निकलेगा बिल्कुल इसी तरह निकलेगा के आपको डिवाइट करना पर रहा है तो यह तो यह तो पांच वी प्लेस उस पर आ रहा है तो यह प्लेस फिल् आपके पास कितने हैं अब आपके पास साथ और बचने तो साथ मेंसे यहां पर आ सकता है फिर कोई भी छे पांच चार तीन दो एक फॉर इसेंप्ल अगर यहां पर पर रिपेटिशन हो रही हो तो यहीं सवाल होता आपके पास क्यों ऐसा वर्ड वर्ड उसमें सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि साथ को अरेंज करना है आपने ठीक उसमें से दो एक जैसे हैं तो आपका सवाल बन जाएगा और पर्मोटेशन से भी लेकिन यहां पर यहां पर लगाया को डिवीशन रूल लगाने की जरुद नहीं है यहां तो मसला आपका हल सवाल आपका इसी पर आखरी पार्ट है वावल के फॉर्म और यहां पर इसे प्लेशन फॉर्ट एंट इन प्लेशन प्लेशन फे आपने फिल करने अपर देख लेते हैं वाविल्स और एड है जैके इस एक और फॉर्ट एंड शिक्स प्लेस कोई शूरिए इसके अंदर ली आसानी से हो जाएगा एक दो तीन चार पांचे साथ आठ तो पहली पूजिशन फॉर्ट एंपल यहां पर फिक्स हो गया है तीन वाविल्स है ठीक है मैंने एक अरेंजमेंट डिसक्स की जरूरी नहीं कि पार यहां रहा होगा है क्या को आपके जिसमें इस अपला प्लेस प्लेस पर आ सकता है कोई भी आव थर्ड प्लेस पर आ सकता है इस सब्सक्राइब कि अब यहां पर आप यहां पर आगया और यहां पर इसकेंट फोर्थ प्लेस पे अब हमें टोडर नंबर निकाले ना कि अब इसको डालेक्ट कर सकते हैं लेकिन मेरे पास कोई प्रॉपर मैंने लिखा वा नहीं कि सवाल इस तरीके से करवान है तो अब दो जोडियां है यहां पर एक वावल्ज है तीन वावल्ज है नहीं त verlier लगी जिसमें यूज हो जाए यहां यहां पर यू यह यहां पर यू सकती है तो भाइ सैगैंड प्लेस पर कोई भी हुacaks जैसे में एक ऑने वावल्ज है तो आदि नीम्हादा था तग नर्द मेंचे मेंचन कर दो कि यहां पर कितनी पॉसिबिलिटीज है यू तो बहुत अच्छा आपको सॉलवेशन माना जाएगा मैंने भी बता है पूरा कराची कर रहा होगा इसको तरी फैक्टोरियल मुल्टिप्लाइए फैक्टोरियल लेकर आप इस तरह करोगे तो आपकी बेलिए अब बात आईए कि बाकि जो है उन प्लेस को आपने फिल करना है कोई भी कॉट कर सकते हो अगेर इसके निचे लिखना कर सकते हो अगर अलग करोगे तो इस तरह कर रहे हो गया अभी आप इनको भी मुल्टिप्लाइब करो एक आंसर आएगा अगर आप अलग करना चाहो तो आप लिखो नंबर ओफ वर्ड्स ऐसे वर्स जिसमें वाविल सेकेंट फोर्ट फिफ लेस्ते हैं तो क्या होगा सबसे सब्सक्राइब करते हैं एक वर्ड बना रहे हैं जिसके अदर आठ्ट के आठ्ट हैं मतलब दो मेंट एक साथ हो रहे हैं तो मुल्टिप्लाइब करो आप 120 से तो यह बन जाएगा बेसिक्ली सिक्स फैक्टॉरियल मतलब 720 और यह आपके पास टोटल आरेंजमेंट आदे हैं तो बच्चों इस तरीके साथ सवालों करो के डिटेले में आपनों का अलफाबेट वाले सारे सवाल करवा दियें कोई भी कन्फिजन हो तो आप लगो सकते हो अलाफिस मैं इनके आंसर लिख देता हूं इस ही कांसर लिखने ना बाकी तो मैंने सब लिख लिए हैं तो इसका इसका भी आंसर लिख दिये तो कंप्लीट डिस्केशन होगी है कोई भी सवाल हो तो आप पूर्श सकते हो नहीं यह डबा नहीं है यह आंसर नहीं थे आंसर वह आदा